नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, बहुत से लोगों के द्वारा यह पूछा जाता है कि आंख शब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है, और आज हम इस वीडियो में आंख शब्द का अर्थ या मतलब के बारे में बात करेंगे, यानी आंख किसे कहते हैं या आंख का अर्थ या मतलब क्या होता है के बारे में आपको अच्छी तरह से समझाने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आंख शब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है। तो दोस्तों, आंख शब्द का अर्थ होता है जीवधारियों का एक ऐसा अंग जो कि प्रकाश के कारण से किसी भी वस्तु या स्थान का आकार बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, आंख कहलाती है। यानी आंख वह होती है जिसकी मदद से हम देखते हैं। आपके सामने क्या है यह देखने के लिए आंख का उपयोग होता है। आप अपने आप को आईने में देखते हैं तो इसके लिए जिस अंग का उपयोग होता है वह आंख होती है। इसके अलावा दोस्तों, आंख शब्द के अर्थ की बात की जाए तो इसे कुछ इस तरह से समझा सकते हैं, जिसके उपयोग से मानव किसी भी वस्तु या स्थान को देखने में सक्षम होता है, यानी नेत्र। जीवधारियों का एक ऐसा अंग जिसे नयन कहा जाता है। जीवधारियों की दृष्टि का ज्ञान करवाने वाला अंग यानी दृष्टि, एक ऐसा अंग जिसका उपयोग केवल देखने के लिए होता है, यानी दृगेंद्रिय। नजर, दृग, विलोचन, निगाह आदि सभी आंख शब्द के अर्थ या मतलब होती हैं। इसके अलावा दोस्तों, आंख शब्द का वाक्य में प्रयोग भी कर लेती हैं, जो कुछ इस तरह से हैं। नंबर वन, राहुल बहुत दिनों तक अपनी आंखों पर पट्टी बांधे फिरता रहा। नंबर टू, जब से राहुल का एक्सीडेंट हुआ है तब से उसकी दोनों आंखों की रोशनी चली गई। नंबर थ्री, इस बुढ़ापे में तो हर किसी को आंखों पर चश्मा लगाना पड़ जाता है। नंबर फोर, किशोर को कब से ही आंखों से दिखाई देना बंद हो गया था, जिससे ही वह आंखों पर चश्मा लगाए रहता है। तो इस तरह से दोस्तों, आंख शब्द का अर्थ होता है और आंख शब्द का वाक्य में प्रयोग किया जाता है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो समय समय पर प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को दबा दें और अंत में कमेंट में बताएं कि आप किस शब्द के अर्थ के बारे में जानना चाहते हैं। हम उस पर एक अलग से और अच्छा सा वीडियो बनाएंगे।